नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं आज जो एनटीपीसी का 10 फरवरी 2021 को प्रथम पारी का एग्जाम कंडक्ट हुआ है, जिसमें जीके के जो टोटल 40 सवाल पूछे गए थे तो 39 सवाल एग्जैक्ट वो सवाल मिल चुके हैं और ये सारे क्वेश्चंस एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करेंगे। आज भी एक्स्ट्रा फैक्ट से बहुत से सवाल पूछे गए हैं, तो बने रहेगा वीडियो के एंड तक। इसके pdf फाइल आपको दोनों शिफ्ट की एक साथ मिलती है, इससे पहले जितने भी एग्जाम हुए हैं उसकी भी अवेलेबल है। तो इसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक से ही ज्वाइन करना, अदरवाइज यदि आप सर्च करके करेंगे तो बहुत से फेक चैनल है, तो लिंक से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। और इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। सवाल कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जिन भी कैंडिडेट का भी एनटीपीसी का एग्जाम नहीं हुआ है या फिर अन्य किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि एसएससी हो गया और रेलवे ग्रुप डी है, फिर आपके बैंकिंग है, तो एक ही पास के अंतर्गत आपको एक वर्ष की वैलिडिटी मिल रही है, जिसमें आप अनलिमिटेड मॉक टेस्ट लगा सकते हो। कंसेप्ट कितना ही कवर हो जाए, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, मॉक टेस्ट नहीं लगाएंगे, तो अभी समय बहुत कम मिलता है, सवाल ज़्यादा है, तो टाइम मैनेजमेंट के कारण आपके सवाल मिस हो सकते हैं। इसके लिए आपको प्रैक्टिस ज़रूरी है। और किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एक ही पास के अंतर्गत सारे मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हो। इसमें भी यदि आप टीटीजी के कूपन कोड अप्लाई करोगे तो आपको एक्स्ट्रा तीस रुपये का और डिस्काउंट मिल जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कीजिएगा, वहाँ से आप एनरोल कर सकते हो, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर ग्रुप डी के एक सौ सत्तर मॉक टेस्ट है, एनटीपीसी के एक सौ बासठ मॉक टेस्ट अवेलेबल है। तो जितने भी एग्जाम है सारे एक ही पास के अंतर्गत, तो इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक है, वहाँ से ज्वाइन हो जाना। टीटीजी के कूपन से आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। आपके सामने जो पहला सवाल है, बाकी आप कमेंट करके बताना आपके यहाँ पर 39 में से कितने सवाल करेक्ट हो रहे हैं, जिन भी कैंडिडेट का आज एग्जाम था और कितने अटेम्प्ट किए हैं। आगरा नगर जो शहर है वो किसने बसाया है, तो सिकंदर लोदी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगरा शहर वो सिकंदर लोदी ने बसाया था 1504 में। एक सवाल पूछा गया, आलू का कौन सा भाग खाया जाता है, तो खाने योग्य जो आलू का भाग है वो इसका स्टेम हो जाएगा, तना हो जाएगा। ये चार ऑप्शन दिए गए थे। नेक्स्ट देखिएगा, होयसल जो राजवंश है इसकी राजधानी क्या थी, तो होयसल जो राजवंश है कर्नाटक का था, वहाँ पर इन्होंने शासन किया था, तो इसकी राजधानी बेलूर थी, सर्वप्रथम बेलूर थी, उसके बाद उन्होंने स्थानांतरित करके हालेबीदु भी की थी, लेकिन बेलूर आपके ऑप्शन था जो करेक्ट हो जाएगा। किसने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की है? दिल्ली से दौलताबाद जो राजधानी वो ट्रांसफर की है मोहम्मद बिन तुगलक ने। किन्होंने? मोहम्मद बिन तुगलक ने की है। और पहले वहाँ पर दौलताबाद का नाम था वो देवगिरी था, और इन्होंने यहाँ पर राजधानी है वो देवगिरी जो स्थानांतरित की है दौलताबाद, नाम इसका चेंज कर दिया देवगिरी से दौलताबाद, जो कि महाराष्ट्र में है, औरंगाबाद जिले में। तो ये राजधानी है वो दिल्ली से दौलताबाद की है मोहम्मद बिन तुगलक ने। एक सवाल पूछा गया है, आर्टिकल 76 जो आर्टिकल अनुच्छेद 76 है वो किससे संबंधित है, तो महान्यायवादी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बाकी आपको पूछ ले कि भाई नियंत्रक जो महालेखा परीक्षक है यानी C A G controller and auditor general है, इनका कौन सा आर्टिकल के अंतर्गत पद है, तो ये आर्टिकल 148 सीएजी। और बात करें यहाँ पर महान्यायवादी की जो आर्टिकल 76। फिर देखिए यहाँ पर राष्ट्रपति शक्ति से संबंधित है, तो राष्ट्रपति से संबंधित आपके एक गलत कथन पूछा था। आज यहाँ पर स्टेटमेंट जो गलत कथन है 5 से 6 सवाल पूछे गए हैं। एक ये पूछा गया था राष्ट्रपति हैं उनसे संबंधित गलत कथन कौन सा है, तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करते हैं, ये सही है। और एक यहाँ पर ऑप्शन था कि आपातकाल नहीं लगा सकते हैं, जो कि गलत है। राष्ट्रपति जो तीनों ही आपातकाल है वो राष्ट्रपति के द्वारा लगाए जाते हैं। देश का प्रथम नागरिक सही, उपराष्ट्रपति की नियुक्ति, ये सारे सही स्टेटमेंट है। बाकी जो कैबिनेट और मंत्रिपरिषद की लिखित सलाह पर राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करते हैं। तीन आपातकाल है आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत जो राष्ट्रीय आपातकाल है, तीन सौ छप्पन के तहत राज्य में आपातकाल है और तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है। अगला सवाल देखिएगा, राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन है? इससे पहले भी एग्जाम में आ चुका है सवाल। तो प्रथम सभापति मतलब उस समय कौन थे? उपराष्ट्रपति। तो फर्स्ट चेयरमैन ऑफ राज्यसभा हो जाएंगे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन रहे हैं उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक। वर्तमान में कौन है? जो उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू हो जाएंगे, जो राज्यपाल राज्यसभा के सभापति हैं। और वर्तमान राज्यसभा के आपको पूछ ले उपसभापति कौन है, तो हरिवंश नारायण सिंह हो जाएंगे। प्रथम राज्यसभा के कौन थे, उपाध्यक्ष कौन थे प्रथम, तो वो थे कृष्णमूर्ति राव थे। प्रथम लोकसभा के आपको पूछ रहे तो जीवी मावलंकर हैं और वर्तमान में लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला। किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का हेडक्वार्टर सही सम्मिलित नहीं है, तो ये आप पर ऑप्शन थे। एक तो आपके अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायालय है उसका हेग दे रखा था जो सही था। फिर आपके ये मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है जो समुद्री संगठन है इसका लंदन दे रखा था, ये भी सही है। इसमें एक जो गलत दे रखा था वो ये था एमनेस्टी वाला, जो न्यूयॉर्क यूएस दे रखा था, लेकिन एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लंदन यूके में है, जो कि यहाँ पर गलत सम्मिलित था। बाकी W H O, W T O दोनों का ही जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, तो एमनेस्टी इंटरनेशनल ये कहाँ पर हेडक्वार्टर? लंदन में है। और I M O यानी इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है जो समुद्री संगठन है इसका है लंदन यूके में। बाकी अन्य जो बहुत बार मैं बता चुका हूँ, वर्ल्ड बैंक आईएमएफ का वाशिंगटन डीसी यूएस में है। लेबर जो ऑर्गेनाइजेशन है आईएलओ का उसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। बात करूँ यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो हेग हो जाएगा W H O W T O Geneva में है। एडीबी एशियाई डेवलपमेंट बैंक कहाँ पर है? मनीला फिलीपींस में है। यूनिसेफ न्यूयॉर्क में है। यूनेस्को पेरिस फ्रांस में है। नाटो का ब्रुसेल्स बेल्जियम में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नाटो का ओपेक का भी, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है जो आ चुके एग्जाम में। रेड क्रॉस का जेनेवा में है। अगला सवाल देखिएगा, गद्दर पार्टी की स्थापना कहाँ पर हुई थी? ये भी एक्स्ट्रा फैक्टर में बता चुका हूँ। इससे पहले जो आपके एनटीपीसी एग्जाम में सवाल आया था गद्दर पार्टी के को फाउंडर कौन थे, तो उस समय मैंने बताया था इसकी स्थापना कहाँ पर हुई थी। आज पूछ लिया तो गद्दर पार्टी की स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को, जो आपके ऑप्शन दिया गया था सैन फ्रांसिस्को में इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तेरह में। उद्देश्य क्या था कि अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से जो अमेरिका और कनाडा के कनाडा के जो भारतीय थे उन्होंने वहां पर 15 जुलाई 1913 को सैन फ्रांसिस्को नगर में ये बनाई थी पार्टी। पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो संस्थापक अध्यक्ष सरदार सोहन सिंह भाकना थे। को फाउंडर कौन थे? लाला हरदयाल हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए गदर पार्टी की पहली बैठक कहाँ पर हुई थी। और नेक्स्ट वन यहाँ पर एक फिर आपकी क्रोनोलॉजी जो कालक्रम से पूछ लिया यहाँ पर कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति और फिर बंगाल विभाजन दिया गया था और चंपारण सत्याग्रह असहयोग आंदोलन है। सही कालक्रम है, पहले कौन सी घटना हुई थी, तो इसमें आपके करेक्ट हो जाएगा इस प्रकार से। सबसे पहले देखिए अठारह सौ सत्तावन क्रांति दे गई दे दी गई तो अठारह सौ सत्तावन सबसे पहले हो जाएगा। उसके बाद बंगाल विभाजन हुआ था 1905 में, फिर 1917 में चंपारण सत्याग्रह और असहयोग आंदोलन उसके बाद हुआ था 1920 में। पंचतंत्र के लेखक है तो विष्णु शर्मा, पंडित विष्णु शर्मा पंचतंत्र के लेखक करेक्ट है। भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये हो जाएगा आपके जो पूरा पाषाण काल से मध्य पाषाण काल के यहाँ पर आदि मानव के द्वारा बनाए गए शैल चित्र और शैलाश्रय हैं उसके लिए प्रसिद्ध हैं। तो ये आपके शैल चित्र और शैलाश्रय के लिए प्रसिद्ध है। कहाँ पर है भीमबेटका? रायसेन जिला, मध्य प्रदेश में। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट पर भी इसे 2003 में सम्मिलित किया गया था। नाबार्ड की स्थापना आपको पूछे, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। कब बताया था? जब आपके एग्जाम में सवाल आया था नाबार्ड की फुल फॉर्म का, उस समय मैंने नाबार्ड की पूरी डिटेल आपको बताई थी। स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी, आपके सन दे रखा था 1982 करेक्ट हो जाएगा। इसकी फुल फॉर्म है वो national bank for agriculture and rural development हो जाएगी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में नाबार्ड के चेयरमैन कौन है, तो वो हो जाएंगे जी आर चिंताला। अब देखिए आपको कमेंट करके बताना है कि जो फिक्की है इसकी स्थापना कब हुई है, वो कमेंट करके जरूर बताना। बाकी F I double C I FICCI के जो फुल फॉर्म है वो federation of Indian chambers of commerce and industry है। इसकी स्थापना कब हुई जरूर कमेंट करना ना, जिनको पता नहीं तो गूगल से सर्च करके भी बता देना। और एक सवाल पूछा है औरंग जो नेशनल पार्क वो कहाँ पर है, तो औरंग राष्ट्रीय उद्यान है, ये आपके हो जाएगा असम में। कहाँ पर? असम में। असम में दो जिले हैं जो उदलगुड़ी और सोनितपुर जिले हैं, वहाँ पर स्थित हैं ये। और पूछ ले किस नदी के पास में, तो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे हैं, ओरांग नेशनल पार्क है असम में। अगला सवाल देखिएगा, किसे नोबेल प्राइज नहीं मिला है, किस भारतीय को नोबेल प्राइज नहीं मिला है? ऑप्शन थे महात्मा गांधी, कैलाश सत्यार्थी, रविंद्रनाथ टैगोर, अमर अमर्त्य सेन। तो इसमें से आपकी महात्मा गांधी जी को नोबेल प्राइज नहीं दिया गया था। बाकी मैं बहुत बार ये आपको लिस्ट बता चुका हूँ किनको मिला। सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर को दिया गया था। और बात करूँ यहाँ पर अमर्त्य सेन को कब दिया गया था, तो ये अर्थशास्त्र में दिया गया था उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया था अमर्त्य सेन। ये देख सकते हो यहाँ पर 1998 में अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र में दिया गया था। कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति का दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पर रविंद्रनाथ टैगोर। तो ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर देख लेना लिस्ट। समानांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोध का समतुल्य प्रतिरोध आपको बताना था, जहाँ पर तीन प्रतिरोध दे रखे थे, तो ये पैरेलल में है, समानांतर में है, तो आर वन तीन ओम है, फिर are to छः ओम है, आर थ्री है नौ ओम। तो इसको आप समानांतर क्रम में ऐड करेंगे तो कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा, ये वाला एक बटा आर बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to. तो किस प्रकार आप निकाल सकते हो समतुल्य प्रतिरोध है, तो एक बटा आर वन यानी एक बटा तीन, फिर आपके are to कितना है एक बटा छः और एक बटा नौ। अब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो सबसे पहले इसका एलसीएम ले लीजिएगा, कितना हो जाएगा छः नौ तीन अट्ठारह, तो इसमें अट्ठारह में तीन का भाग दीजिए ये आपके छः बार प्लस तीन बार प्लस दो बार, तो कितने हो गए, ये हो गए आपकी ग्यारह बटा अट्ठारह। अब देखिए एक बटा आर है, बहुत से कैंडिडेट डायरेक्ट इसका जैसे ही देखेंगे आंसर आ गया ग्यारह बटा अट्ठारह करेक्ट कर देंगे, लेकिन ये गलत हो जाएगा। आपकी एक बटा आर की वैल्यू, आपको समतुल्य प्रतिरोध आर निकालना था ना, तो इसको उल्ट दीजिए, एक बटा आर है, आर के लिए हो जाएगा अट्ठारह बटा ग्यारह, या फिर इसमें जो भी वैल्यू चेंज थी तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है, वापस उसको इन्वर्स रिवर्स कर देना है। और बाकी ये आपके समानांतर में पूछे गए हैं, आपको श्रेणी क्रम में पूछ ले तो आर बराबर R one plus R two plus R three हो जाएगा, डायरेक्ट ऐड ही करने होते हैं जब सीरीज में होते हो। अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा सबसे कम अभिक्रियाशील है, तो अक्रिय कौन सा इसमें नियॉन हो जाएगा, जो इनर्ट गैस रहती है, अक्रिय है, हेलोजन जो आपके अट्ठारहवां ग्रुप रहता है, सॉरी ये अट्ठारहवां ग्रुप है जो अक्रिय गैस का नियॉन इसमें आपका करेक्ट है। बाकी अट्ठारहवें ग्रुप में जो कौन से अक्रिय हैं इनर्ट गैसेज हैं, तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सभी अक्रिय हैं। अब आपको पूछ लें कि सबसे ज़्यादा क्रियाशील अभिक्रियाशील एलिमेंट कौन सा है, तो वो पोटेशियम हो जाएगा, पोशो के पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम है। तो ये सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील जो भी तत्व हैं उनकी जो सीरीज रहती है वो एक बार ज़रूर देख लेना। गूगल के वर्तमान चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, सीईओ पूछा आपको, तो बिल्कुल इजी सवाल है, ये हो जाएंगे सुंदर पिचाई करेक्ट है। गूगल है या फिर इनकी जो पेरेंट कंपनी अल्फाबेट है, इन दोनों के ही सीईओ है सुंदर पिचाई है। इससे पहले एग्जाम आया था अमेजन और ब्लू ओरिजिन के, तो जेफ बेजोस हैं। एप्पल का पूछ ले तो टिम कुक है, माइक्रोसॉफ्ट के सत्या नडेला है, एडोबी के है शांतनु नारायण है, सैमसंग के हैं किम की नाम तीन है यहाँ पर, किम ह्यून सुक और कॉम डोंग जिन है। नोकिया के कौन है, तो वो है पेका लुंडमार्क है। U I D A I Shri Pankaj Kumar C E O है। फ्लिपकार्ट के कल्याण कृष्णमूर्ति हैं, फेसबुक के जुकरबर्ग हैं मार्क जुकरबर्ग, यूट्यूब के हैं सुसान वोजिस्की। सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पर है, तो ये आपके सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट रिपीटेड है, इससे पहले भी एग्जाम आ चुका है सेम सवाल। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, जो कैपेसिटी के अकॉर्डिंग सबसे अधिक पावर क्षमता है वो किसकी है, कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र, जो कहाँ पर है, तमिलनाडु में स्थित है ये। अब मैं आपको बता देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट आप फैक्ट जो भी परमाणु ऊर्जा संयंत्र हैं प्लांट है, तो काकरापार है, ये कहाँ पर है, गुजरात में है, और इसकी क्षमता कितनी है, 440। आपको आने वाले सेट में क्रम का पूछा जा सकता है कौन सा जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसके आपको पावर का जो क्षमता का बढ़ता हुआ क्रम घटता हुआ क्रम पूछ रहे तो ये भी आपको देख लेना है। 440 है काकरापार जो गुजरात में है। मद्रास एटॉमिक पावर प्लांट जो कलपक्कम है उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित कब हुए, सबसे नया कौन सा, सबसे पुराना कौन सा, तो इसकी स्थापना डेट भी आपको याद रखनी है। तमिलनाडु में इसकी भी 440 मेगावाट है। फिर नरोरा है उत्तर प्रदेश में, इसकी भी 440 है। केगा की बात करें तो ये 880 है, इसकी दुगनी हो जाएगी, जो कि कहाँ पर है, कर्नाटक में है, 2000 में स्थापित हुआ है। राजस्थान वाले के उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था, 1180 इसकी मेगावाट है। तारापुर पूछ ले तो ये 1969 में सबसे पुराना कौन सा तारापुर, और सबसे लेटेस्ट वाला कौन है, कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट हो जाएगा, 2013 में स्थापित हुआ है। 2000 मेगावाट जो सबसे ज़्यादा इसकी पावर क्षमता यहाँ पर देख सकते हो 2000 मेगावाट है, वही आपको कुडनकुलम करेक्ट करना था।
अब देखिए इसके साथ एक और मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ आने वाले शिफ्ट में, इससे पहले एग्जाम में नहीं आया है ये। तो सबसे बड़ा आपको ये तो आपके ऊपर तो पूछा गया था न्यूक्लियर पावर प्लांट का, लेकिन आपको पूछ लिया सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट कौन सा है, तो वो विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन हो जाएगा जो कि एमपी में स्थित है, जिसकी इंस्टॉल कैपेसिटी है चार हज़ार सात सौ साठ मेगावाट है। तो थर्मल का पूछ रहे हैं तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए इनमें से कौन सी नदी हिमालय से नहीं निकलती है, तो हिमालय से निकलने वाली जो नदियां हैं वो देख लेना, मैं बता भी दूंगा। देखिए इसमें ऑप्शन थे गंगा, झेलम, महानदी, यमुना। करेक्ट हो जाएगा ये प्रायद्वीपीय है, महाद्वीप सॉरी आपकी ये प्रायद्वीपीय नदियों में महाद्वीप महानदी आती है, तो ये हिमालय से नहीं निकलती है। बाकी गंगा, झेलम, यमुना है। मैं आपको बताऊं कि जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं वो कौन सी हैं, जो प्रायद्वीपीय पठार है या फिर छोटी पहाड़ियों से निकलने वाली जो पेनिनसुलर रिवर्स हैं उसमें कावेरी, नर्मदा, तापी, कृष्णा, महानदी, गोदावरी जो महानदी था, तो ये हिमालय के नहीं होगी। हिमालय की मतलब जो हिमालय की नदियाँ कौन सी है, हिमालय की पर्वत श्रृंखला से निकलने वाली जितनी भी रिवर्स है वो कौन सी है, तो इसमें तीन सिस्टम है, मुख्यतः गंगा, ब्रह्मपुत्र और इंडस रिवर है। अब इनकी जो भी नदियाँ रहती है जो इनसे निकलती अलग होती हैं। तो गंगा रिवर सिस्टम से आपकी गंगा है, चंबल, बेतवा, यमुना, गोमती हो गया, घाघर, फिर सन, कोसी, गंडक, ये सभी हिमालय से निकलती है जो गंगा की हैं। ब्रह्मपुत्र भी हिमालय से, इंडस भी, तीनों सिस्टम की जितनी भी नदियां हैं जैसे यरलुंग तसंगपुर जो ब्रह्मपुत्र की हैं, सियांग, दिबांग, लोहित है, फिर ब्रह्मपुत्र खुद है, जमुना हो जाएगी जो बांग्लादेश में उसे कहेंगे, पद्मा है, ये सभी भी गंगा आप कह सकते हो हिमालय से। इंडस रिवर वाली जितनी भी है, सतलज, चेनाब, झेलम जो ऑप्शन में होगा, रवि, ब्यास और ये जंस्कर वगैरह, ये सभी नदियां निकलती हैं कहाँ से, हिमालय से। अगला सवाल देखिएगा, सवाल पूछा गया है डी ए एस डी के फुल फॉर्म जो कंप्यूटर से रिलेटेड एक टर्म दी गई है, D A S D direct access storage device आपका करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो इस प्रकार सही सुमेलित और स्टेटमेंट से काफ़ी सवाल पूछे गए थे। यहाँ पर थे सतलुज नदी है जो भारत पाकिस्तान में बहती है, करेक्ट है। एंडीज पर्वत है, ये थोड़ा रॉन्ग हो जाएगा, ब्राजील में नहीं है। नियाग्रा जलप्रपात है कनाडा यूएसए, आपको पता होगा इससे पहले आ चुका है। नील नदी है, ये सूडान मिस्र जो इजिप्ट है वहाँ से निकलती है, बहती है। और इसमें एंडीज पर्वत है, ये I think गलत हो जाना चाहिए क्योंकि एंडीज पर्वत है ये दक्षिण अमेरिका के पश्चिम तट पर स्थित है। और कौन से देशों से ये पर्वतमाला है फैली हुई है, तो ये सात दक्षिण अमेरिकी देश हैं, उत्तर से दक्षिण तक फैली हुई है। उसमें जो ब्राजील वो नहीं था, अर्जेंटीना तो है, वेनेजुएला हो गया, कोलंबिया है, इक्वाडोर है, पेरू है, फिर आपके बोलीविया है, चिली और अर्जेंटीना। इन सात देशों में जो दक्षिण अमेरिकी देश है वहाँ पर एंडीज है। नियाग्रा आपको पता होगा संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा की सीमा पर स्थित है। और नील नदी है वो आपके ऑप्शन में सूडान और इजिप्ट थे, जो कि यहाँ से भी नील नदी निकलती गुजरती है। तो इथियोपिया है, सूडान, मिस्र, Uganda, Congo, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, दक्षिणी सूडान, इरिट्रिया, यहाँ से नील नदी है वो गुजरती है। और विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी, जो अफ्रीका के निकलती है, अफ्रीका से इसका उद्गम होता है। वहाँ पर ब्लू नील और वाइट नील जो नाम है वहीं से इसका उद्गम होता है और भूमध्य सागर में गिर जाती है। एक सवाल पूछा गया था, ये आपके कह सकते हो रिपीटेड एक्स्ट्रा फैक्ट से आया सवाल, कौन सा कर केंद्र सरकार के द्वारा नहीं वसूला जाता। इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ राज्य सरकार के द्वारा वसूला जाने वाला टैक्स कौन से हैं। कल ही आपके इससे रिलेटेड एक सवाल आया था तो वो भी मैंने बताया था कौन सा कर केंद्र सरकार के द्वारा नहीं वसूला जाता, नहीं लिया जाता। तो इसमें स्टाम्प ड्यूटी करेक्ट हो जाएगा, जो स्टाम्प ड्यूटी हो गई। अन्य जितने भी जो टैक्स कौन से हैं जो राज्य सरकार के द्वारा, तो कृषि आय हैं और व्यावसायिक टैक्स कर जो कमर्शियल टैक्स हो जाते हैं, वेट हो गया, राज्य उत्पाद शुल्क है, भूमि राजस्व है, स्टाम्प शुल्क है, ये जो टैक्स है ये राज्य सरकार के द्वारा वसूले जाते हैं। अगला सवाल देखिए यहाँ पर मलेरिया, हैजा, टीबी, एड्स के रोगजनक का सही सुमेलित नहीं है। उसमें ऑप्शन में दिए गए थे उनके रोगजनक का नाम, जिसमें एक गलत था शायद हैजा या फिर टीबी का था, अभी पता नहीं क्या ऑप्शन थे, बाकी मैं बता देता हूँ इनका कि मलेरिया का रोगजनक है वो प्लाज्मोडियम गण का जो प्रोटोजोआ परजीवी है वो हो जाएगा, और इसमें भी परजीवी का वाहक है वो मादा एनाफ्लिज है, जो भी ऑप्शन में था। तो ये मच्छर से फैलता है प्लाज्मोडियम जो प्रोटोजोआ है वहाँ से। हैजा की बात करें तो ये जीवाणु से विब्रियो कोलेरी जो जीवाणु है वहीं से आपके हैजा है, जो रोगजनक है वो विब्रियो कोलेरी बैक्टीरिया हो जाएगा। और ये फैलता कहाँ से, दूषित भोजन और पानी को ग्रहण करने से, जो दूषित पानी है। और फिर आपके टीबी का रोगजनक है ये भी बैक्टीरिया हो जाएगा, कौन सा है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस है, इससे रोग पैदा होने का जीवाणु हो जाएगा टीबी है। एड्स है वो वायरस जनित है, एचआईवी हो जाएगा। तो जो भी ऑप्शन में था कौन सा गलत था वो बता देना आप। आईपी की फुल फॉर्म क्या है, तो आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल हो जाएगी। पशुधन गणना कब शुरू हुई थी, दिल्ली पुलिस में ऐसा एज it is सवाल आया था, प्रथम पशुधन गणना कब हुई थी, तो भारत में पहली बार 1919 और 20 में पशु गणना हुई थी। कब हुई थी, 1919-20 आपके जो ऑप्शन में था वो करेक्ट करना था, प्रथम बार ये हुई थी जो कि ऑप्शन दे रखा था। बाकी आज़ादी के बाद आपको पूछ ले कि प्रथम पशुधन गणना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। देखिए दिल्ली पुलिस में जो सवाल आया था वो क्या था कि बीसवीं पशुधन गणना 2018 है, तो उसमें सभी पशुधन की आबादी में कितने परसेंटेज की वृद्धि हुई है, तो उसमें ये सारे मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट बताए थे। और पशुधन गणना कब स्टार्ट हुई थी, तो ये उन्नीस सौ उन्नीस बीस में, और स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में, और हर पाँचवें वर्ष के अंतराल में ये गणना आयोजित की जाती है। और उससे पहले अभी लेटेस्ट वाली जो प्रीवियस गई है वो बीसवीं पशुधन गणना थी जो 2018 में हुई थी, और पशुधन गणना इससे पहले 2012 में हुई थी। तो इनकी तुलना में बीसवीं में जो वृद्धि हुई अट्ठारह में वो चार पॉइंट छः परसेंटेज की हुई, ये भी याद रखना है। कुल पशुधन आबादी कितनी है, तो 535.78 मिलियन हो जाएगी। और पश्चिम बंगाल में पशुओं की संख्या है वो सबसे अधिक वृद्धि हुई है तेईस परसेंटेज। अगला सवाल देखिएगा, विनजिप क्या है, तो विनजिप है, विंडोज जिप है, ये एक तरीके से यूटिलिटी एक सॉफ्टवेयर कह सकते हो जो काम करता है फाइल कंप्रेशन करने का, फाइल साइज को छोटे करने का काम करता है। या फिर आप कह सकते हो जैसे कि बहुत सी आपके पास फाइल्स हैं, pdf हो गई, कोई भी बहुत सी फाइल्स हैं, इसको आप जिप फाइल में कन्वर्ट करेंगे तो वो एक फाइल बन जाएगी, सारी pdf वगैरह जितनी भी फाइल्स है या फिर वीडियो फाइल है वो इसके अंतर्गत आ जाएगी। एक तरीके से कंप्रेस होके है फाइल साइज को छोटा करने के लिए और संग्रहित करने के लिए बहुत सी फाइल को एक जगह है एक ही नाम से स्टोर करने के लिए ये विनजिप एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हो जाएगा जो काम करता है फाइल कंप्रेसर का।
और यहाँ पर अगला सवाल देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और शांति के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन काम करता है? तो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ, संयुक्त राष्ट्र संघ आपका करेक्ट हो जाएगा। सदस्य देश कितने हैं यूएनओ के? एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। और इसके छह प्रिंसिपल ऑर्गन है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। जनरल असेंबली है, सेक्रेटरीट है, कोर्ट ऑफ जस्टिस है, सिक्योरिटी काउंसिल हो गया, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है और ट्रस्टीशिप काउंसिल। और इसकी छह लैंग्वेज कौन सी है कौन सी नहीं है वो भी पता होना चाहिए। Arabic, Chinese, English, French, Russian, Spanish है। और पंद्रह सदस्य होते हैं, दस अस्थायी और पाँच स्थायी। फिर एक सवाल देखिएगा, फ्लाइट्स जो बुक्स है इसकी लेखिका कौन है? तो ओल्गा टोकार्चुक करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसको इस रचना के हेतु 2018 में मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज मिला है ओल्गा टोकार्चुक को। किस रचना के लिए? जो उनका नॉवल था फ्लाइट्स हेतु, तो इनके रचनाकार कौन है जो पूछा गया था, ओल्गा टोकार्चुक हो जाएगा। और मैं बात करूं ओल्गा टोकार्चुक को साहित्य का नोबेल प्राइज भी दिया गया है, जो 2018 का साहित्य का नोबेल प्राइज जो बाद में मिला था 2019 में। अब देखिए ये तो हो गया आपके 2018 के बाद जो मैन बुकर प्राइज। अब आपको पता होना चाहिए 2019 में मैन बुकर प्राइज किसे मिला है, और इनसे अक्सर सवाल भी आते हैं। तो 2019 में मार्गरेट एटवुड को और बर्नार्डिन एवरिस्टो को संयुक्त रूप से मिला है। इनकी रचनाएं कौन सी है वो देख लेना, एग्जाम आ जाता है। The testaments किसकी रचना है? तो मार्गरेट एटवुड की है। गर्ल वुमन अदर किसकी है? तो ये बर्नार्डिन एवरिस्टो को हो जाएगी। अब देखिए बुकर प्राइज जो 2020 में दिया गया है उसकी विजेता कौन है? तो डोगलस स्टुअर्ट है। उनकी रचना का नाम है Shuggie Bain. International Booker prize की बात करें तो 2019 में विजेता है वो जोका अल्हारती हैं। इनकी रचना एग्जाम आता है सेलेस्टियल बॉडीज किनकी रचना है? जोका अल्हारती के, जो ओमान से हैं। और ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज जो 2020 का है वो दिया गया है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग जो रचना है किन की है? तो मार्क लू, लुकास रिजवेल्ड की है, ये नीदरलैंड से हैं। भारत का कौन सा राज्य नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करते, ये ऑप्शन थे, तो इसमें आपकी झारखंड करेक्ट हो जाएंगे। इससे पहले एग्जाम आया था नेपाल के कितने राज्य, सॉरी भारत के कितने राज्य नेपाल के साथ अपनी बाउंड्री साझा करते, तो उसमें ये सारे मैंने आपको बताए थे। आज पूछ लिया कौन सा नहीं करता, तो नेपाल के साथ भारत की एक हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर सीमा साझा होती है। और कौन से राज्य हैं? उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, सिक्किम, पश्चिम बंगाल और बिहार है। भारत पाक में आपके हो जाएंगे राजस्थान, गुजरात और पंजाब। भारत भूटान ये सीमा असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, सिक्किम के साथ। बांग्लादेश के लिए ये पांच राज्य असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। जीएसटी से संबंधित गलत स्टेटमेंट आपको पूछा था, ये चारों स्टेटमेंट देख लीजिएगा, सेम एज it is पूछे गए थे। जीएसटी भारत में एक जुलाई 2017 को करेक्ट है। जीएसटी को शुरू करने वाला प्रथम देश फ्रांस, ये भी करेक्ट है। जीएसटी राज्य सरकार के द्वारा नहीं लिया जाता है, जो कि गलत है। तो एसजीएसटी तो आपने सुना ही होगा, एसजीएसटी का मतलब क्या है? स्टेट वाली होगी जो राज्य सरकार लेगी एसजीएसटी, और कौन लेगा? सीजीएसटी है वो केंद्र सरकार लेगी, तो जीएसटी राज्य सरकार द्वारा नहीं लिया जाता, ये गलत हो जाएगा। तो आपको पूछा गलत स्टेटमेंट ही पूछा था। बाकी यहाँ पर जो जीएसटी है, जो मॉडल है वो कनाडा के ड्यूल, जो कनाडा में भी जिस प्रकार भारत में फेडरल है ना, शासन, उसी प्रकार कनाडा में भी संघीय शासन है, तो उसी से, और कनाडा में भी जीएसटी है, जीएसटी सीजीएसटी है, तो वहीं से ये दोहरा मॉडल लिया गया है एचजीएसटी और सीजीएसटी का, जो कि करेक्ट दे रखा है। अब देखिए मैं बात करूँ इस स्टेटमेंट की, केंद्र सरकार है वो सेंट्रल जीएसटी लेती है, सीजीएसटी, और राज्य सरकार है वो एस स्टेट जीएसटी हो जाएगी जो राज्य सरकार वसूलती है ये टैक्स भी। और बाकी जो ऑप्शन था आपकी ये कनाडा के जो दोहरी संरचना है जिसमें एचजीएसटी सीजीएसटी वो कनाडा से लिए गए हैं। अगला सवाल देखिएगा, कौन सा टेनिस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट नहीं है? तो कनाडा ओपन एक ऑप्शन में था, बाकी चार ग्रैंड स्लैम हैं, French Open, Australian Open, US Open, Wimbledon. अब देखिए इन चारों ग्रैंड स्लैम के कोर्ट का नाम आपको पता होना चाहिए, अक्सर यहाँ से एग्जाम में सवाल आते रहते हैं। तो फ्रेंच ओपन का क्ले कोर्ट है, ऑस्ट्रेलियन का सिंथेटिक कोर्ट है, यूएस का हार्ड कोर्ट है और विंबलडन का ग्रास कोर्ट हो जाएगा। फिर देखिएगा फ्लाइंग we जो एयरक्राफ्ट है, जो एरोप्लेन है, वो किस देश के द्वारा विकसित की गई है? तो ये नीदरलैंड आपका करेक्ट हो जाएगा। नीदरलैंड की डेल्फ्ट जो यूनिवर्सिटी है उनके शोधकर्ताओं ने इसको विकसित किया है। फिर देखिए नोमोफोबिया, नोमो यानी नो मोबाइल, फोबिया यानी डर, तो बिना मोबाइल का जो डर लगता है, जब मोबाइल की एक लत लग गई, यदि आपके पास मोबाइल नहीं हो तो किस प्रकार के विचार आएंगे डर वाले, जो वो मोबाइल नहीं होने का डर नोमोफोबिया हो जाएगा। इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें से एक स्टेटमेंट दे रखा था भारत और चीन के मध्य रेड क्लिफ रेखा है, तो रेड तो पाकिस्तान के साथ में है, रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के मध्य है, और भारत चाइना के मध्य तो मैकमोहन रेखा है, तो ये गलत दे रखा था जो पूछा था। बाकी एक स्टेटमेंट ये भी था मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तांबा होता है, जो करेक्ट दे रखा था। बाकी अन्य क्या दो स्टेटमेंट थे आप कमेंट करके बताना। योजना से संबंधित गलत कथन भी एक सवाल पूछा गया था, जहां पर योजना का जो गलत दे रखा था इंद्रधनुष योजना के साथ में रोजगार उन्होंने कनेक्ट किया था, जो कि गलत है। तो इंद्रधनुष जो मिशन इंद्रधनुष है वो टीकाकरण की योजना है जो कि 2014 में शुरुआत की गई थी। तो इसमें 2020 तक जब शुरुआत हुई थी तो सभी बच्चों को टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया। तो ये स्वास्थ्य से संबंधित सात प्रकार के टीके हैं इंद्रधनुष में, डिप्थीरिया, काली खांसी, टेटनस, पोलियो, तपेदिक, खसरा और हेपेटाइटिस है। तो इनका आपको पता भी होना चाहिए कौन से टीके हैं कौन से नहीं एग्जाम आते हैं। एक सवाल आपकी ये स्टेटमेंट था कि कार्बन डाइऑक्साइड से संबंधित सही कथन क्या है। अब सारे स्टेटमेंट नहीं मिले हैं, लेकिन जो सही कथन था वो मिल गया। उसमें एक स्टेटमेंट था कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है और ड्राई आइस है वो ठोस CO2 correct statement हो जाएगा। फिर एक सवाल था कौन सा नेशनल पार्क संबंधित निवास प्रजाति है जो उनमें से सही नहीं पूछा है, तो कच्छ गधा दे रखा था, बिल्कुल करेक्ट था। काजीरंगा एक सिंह गेंडा बहुत बार बता चुका हूँ। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान पक्षी के लिए प्रसिद्ध है, जो कि गलत था, ये टाइगर रिजर्व हो जाएगा कान्हा जो एमपी। गलत सुमेलित आपको एक स्टेटमेंट और दिया गया था, केदारनाथ जो राजस्थान कनेक्ट किया गया था जो गलत था। केदारनाथ कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। और अन्य कौन से हैं प्रसिद्ध? हरिद्वार, ऋषिकेश, ये भी उत्तराखंड में है। तो इस प्रकार 40 में से 39 सवाल बता दिए हैं। एक सवाल कौन सा मिस हुआ वो कमेंट कर देना आप। और एक इस टाइप से रीजनिंग में पूछा गया था खर्राटे हो गए और जो सपने ड्रीम्स हैं या फिर मेडिटेशन ध्यान है, नींद में से ओड कौन सा हो जाएगा ये आप कमेंट करके बताना। धारियाँ रहती हैं जिराफ में तो फूल में क्या रहते हैं ये ऑप्शन थे। बाकी एक मैथ का कह सकते हो, मध्य का हो गया, मध्य और मानक विचलन में किसका मान नेगेटिव नहीं होता। तो इस टाइप से कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी देख सकते हो रीजनिंग और मैथ के।
तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं सेकंड शिफ्ट की वीडियो के साथ। और pdf के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, लिंक से ही ज्वाइन करना। और बाकी जो आप टीटीजी के कूपन कोड अप्लाई करोगे तो आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिलने वाला है टेक्स्ट बुक से, जिसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।